Hello everyone. The the English grammar का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एंड कंफ्यूजिंग टॉपिक है। Most of the peoples confuse होते हैं कि कहाँ और कब द का यूज़ करना है और कब द का यूज़ नहीं करना है। सो, आज के सेशन में हम कुछ ऐसी जगहों के बारे में चर्चा करेंगे जहाँ हमें बिना कुछ सोचे समझे द का यूज़ करना है। मतलब कि उन जगहों पर तो हमें द का यूज़ करना ही करना है। So let's come to the topic. So first, नदियों के नाम के साथ। हेंस जब भी हम किसी नदी या रिवर की बात करते हैं, भले ही वो इंडिया की हो या इंडिया के बाहर की, हम वहाँ नदी के नाम के पहले द का यूज़ करते हैं। मतलब हमें जब भी किसी नदी के बारे में बात करना होता है, मतलब जब भी हम किसी नदी की बात करते हैं, हम वहाँ द का यूज़ बिना किसी कंडीशन के सोचे, बिना कुछ सोचे समझे द का यूज़ करेंगे। तो चलो कुछ एग्जाम्पल्स की सहायता से समझने की कोशिश करते हैं। I live near the Ganga river. I love to swim in the Yamuna river. I will go to visit the Krishna river. The Taj Mahal is located on the bank of the Yamuna river. The Nile is the longest river in the world. The Brahmaputra river originates from Kailash range and the Amazon river. तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने यहाँ सभी नदियों के नाम के आगे द का यूज़ किया है, जैसे कि the Ganga, the Yamuna, the Krishna river, the Yamuna river, the Nile river, the Brahmaputra river and the Amazon river. The second use of the, पहाड़ों के नाम के साथ, माउंटेन्स नेम। तो जब भी हम किसी पहाड़ या पठार मीन्स माउंटेन या प्लेटू की बात करते हैं, हम वहाँ द का यूज़ करते हैं। चलो इसे भी कुछ एग्जाम्पल्स की सहायता से समझने की कोशिश करते हैं। पहला, the Aravalli is the oldest mountain range in the world. Second, the Himalayas are the highest mountains in the world. And now the Rocky Mountains, the Alps, the Andes and so on. यहाँ हमें एक बात का हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी हम माउंटेन पीक या माउंटेन की किसी चोटी की बात करते हैं, हम वहाँ द का यूज़ नहीं करते हैं। जैसे कि माउंट एवरेस्ट जो है वो हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है। तो जब भी हम किसी पीक या चोटी का जिक्र करते हैं, हम वहाँ द का यूज़ नहीं करते हैं। जैसे कि हम कभी भी the mount Everest नहीं कहते हैं या द केटू नहीं कहते हैं या फिर हम द कंचनजंगा नहीं कहते हैं। चलो इसे भी कुछ एग्जाम्पल्स की सहायता से समझने की कोशिश करते हैं। First, Mount Everest is the highest peak in the world. Second, K two is the highest peak in Indian subcontinent. Third, Kanchenjunga is the highest peak in India.
जैसा कि आप इन एग्जाम्पल्स में देख सकते हैं कि ये सभी किसी न किसी माउंटेन्स की कोई पीक है और हमने इन सभी में किसी भी जगह द का यूज़ नहीं किया है। हेंस जब भी हम माउंटेन पीक का जिक्र करते हैं हम वहाँ द का यूज़ नहीं करते हैं। थर्ड यूज़ ऑफ the महासागरों के नाम के साथ, ओशंस के नेम के साथ। तो जब भी हम ओशंस महासागरों की बात करेंगे या ओशंस का जिक्र करेंगे हम वहाँ द का यूज़ करेंगे। Let's try to understand with the help of examples. So see, जैसा कि आप देख सकते हैं, the Pacific Ocean is the largest ocean in the world. India is located in the Indian Ocean. उसी तरह हम कह सकते हैं the Pacific Ocean, the Atlantic Ocean, the Indian Ocean, the Arctic Ocean and the Atlantic Ocean. हमने इन सभी ओशंस के नाम के साथ द का यूज़ किया है। फोर्थ यूज़ ऑफ द सागरों के नाम के साथ, सीज के नेम के साथ। सेम एज ओशंस, हम सीज के नाम के पहले भी द का यूज़ करते हैं। Some examples, the Mediterranean Sea, the Red Sea, the Black Sea, the Caspian Sea, the Arabian Sea, the Caribbean Sea, the Philippine Sea and the Baltic Sea. हमने इन सभी सीज के नाम के पहले द का यूज़ किया है। फिफ्थ यूज़ ऑफ द दिशाओं के नाम के साथ, डायरेक्शंस के नेम के साथ। सो, जब भी हम किसी भी डायरेक्शन की बात करते हैं हम वहाँ द का यूज़ ज़रूर करते हैं किसी भी हालत में। तो जैसे कि the east, the west, the north, the south. चलो कुछ और एग्जाम्पल्स की सहायता से समझने की कोशिश करते हैं। Examples, Ram goes towards the south, the sun rises in the east, he lives in the south of Delhi, the sun sets in the west, India lies in the northern hemisphere. The equator divides the earth into two equal parts, that is the northern hemisphere and the southern hemisphere. Sixth use of the रेगिस्तान या मरुस्थल के नाम के साथ या डेजर्ट्स के नेम के साथ। सो, जब भी हम रेगिस्तान या मरुस्थल या डेजर्ट की बात करते हैं हम वहाँ द का यूज़ ज़रूर करते हैं। Examples, first, the Sahara Desert is the largest hot desert in the world. We spent 5 days in the Thar Desert. The Antarctica is the largest desert of the world. The Arabian Desert, the Gobi Desert, the Arctic Desert. Next use of the द्वीप समूह के नाम के साथ, with the group of islands. तो जब भी हम द्वीप समूह की बात करते हैं, मीन्स ग्रुप ऑफ आइलैंड्स की बात करते हैं, हम वहाँ the का यूज़ ज़रूर करते हैं। यहाँ हमें एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी हम एक से ज़्यादा आइलैंड्स की बात करते हैं तभी हम the का यूज़ करते हैं। हम सिंगल आइलैंड के लिए कभी भी the का यूज़ नहीं करते हैं। Examples, the Lakshadweep islands, the Andaman, the Nicobar, the Indonesian, the Philippines, ये सभी ग्रुप ऑफ आइलैंड्स हैं। On the other hand Sumatra and Java ये सिंगल आइलैंड्स हैं, तो हम इनके नाम के साथ the का यूज़ नहीं करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हमने समझने की कोशिश की कि हमें किन किन जगहों पर the का यूज़ बिना कुछ सोचे समझे लगाना है, मतलब उन जगहों पर the का यूज़ किसी भी हालत में किया जाना है। तो कुछ और the के यूजेज है जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे। Thank you and good bye.